कि नमस्कार दोस्तों आर्जी न्यूज में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करेंगे कि फेस्बुक पे अपडेट कैसे करते हैं मुबाइल के बारा अचैने के यह हमने अपना फेस्बुक जो है टाइम लाइन ओपन कर रखा है मुबाइल पे यहां पर हम यहां लिखा हुआ है यहां कुछ लिखे हैं तो हम यहां पर क्लिक करेंगे ऐसे और सबसे पहले हम सीखेंगे कि फोटो कैसे अफ्लोड करते हैं तो फोटो वीडियो लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक किया और हम यहाँ पर यह फोटोग्राप पर सेलेट किया और यहाँ डन किया अब फोटो में अगर हम कुछ क्रॉप करना चाहते हैं या एज़िटी स्लोट करना चाहते हैं एडिट पर तो कर सकते हैं और हम यहाँ पर सीधे पोस्ट इस तरीके से यह अपने मित्र हैं और इनका फोटोग्राफ हमने जो है फेस्बुक के अपनी टाइम लाइन पर पोस्ट किया और जिसे जो है लोग लाइक कमेंट्स और शेयर कर सकते हैं अब आगे सीखते हैं कि हम लोग कोई मैसेज कैसे पोस्ट कर सकते हैं फेस्बुक पर सबसे पहले हम लोग Facebook app on करेंगे तो यह जो है timeline का option आता है यहाँ पे और यहाँ लिखा हुआ है यहाँ कुछ लिखिए आप इस पे touch करेंगे और यहाँ पे type करना शुरू करते हैंगे जैसे हमने लिखा thanks अब हम कोई background में color अगर post लगाना चाहें तो color ऐसे choose कर सकते हैं और post अब दोस्तों देखिए यहाँ पे thanks का message जो है हमारे timeline पे post हो गया अब timeline पे हम और क्या post कर सकते हैं यहाँ पे यहाँ कुछ लिखिए पे click करते हैं और हम अपनी location पोस्ट कर सकते हैं वीडियो अगर हम पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से वीडियो पोस्ट कर सकते हैं और photo जब हम post करते हैं यहाँ पे click करके तो हम एक साथ जो है multiple photo भी post कर सकते हैं जैसे for example this अब यहां पर करेंगे तो इस प्रकार से एक साथ हमने तीन फोटोग्राप को select कर लिया है अभी अभी यह पूच्ट नहीं हुआ है सिर्फ select हुआ है और हम यहां से इन फोटोग्राप कहां पर लिये गये थे उनकी location भी हम यहां से choose कर सकती है लोकेशन पर जाके यहां का है लोकेशन को टैप कर दिया हमने और पोस्ट यास तो इस प्रकार से हम जो है एक साथ कई फोटोग्राप को पोस्ट कर सकते हैं अपनी टाइम लाइन पर तो आज के लिए इतना ही नहीं लिवाद आत्यों ग्राइम पर कर लोग्राप।